आपको बता दें कि अब मौसम में आए बदलाव की वजह से सोया तेल में ग्राहकी निकली है। इसके बाद विदेश में सोयाबीन वायदा कारोबार में आंशिक बढ़ोतरी हुई है। व्यापारियों के अनुसार देशी बाजार में कारोबार की जो चाल बनना चाहिए, वह नहीं बन रही है। ग्राहकी हल्की सी बनी हुई है। जानकारों का मत है कि अनेक बड़े व्यापारी अभी भी छुट्टी के मूड में है। अगले सप्ताह से कारोबार की असली लय बनना शुरू होगी। सोया तेल खरीदी के मामले में अभी भी ग्राहकी पर्याप्त साथ नहीं दे रही है, जिसके कारण फिलहाल भाव कम ही बने हुए हैं। जबकि दूसरी ओर मंडियों में सोयाबीन की आवक कमजोर पड़ गई। उत्पादक भाव घटने के बाद बिक्री कम कर देते हैं। इसी वजह से आवक कमजोर पड़ जाया करती है। आने वाले दिनों में यही स्थिति रही कब प्लांटों को कच्चे माल की खरीदी भाव बढ़ाकर करना पड़ सकती है। व्यापारियों का कहना है कि खरीफ 2023 में सोयाबीन की फसल तो अच्छी आई है, लेकिन सोयाबीन की कीमतें काफी नीचे आ गई है। कम दामों पर किसान उपज बेचने को राजी नहीं है। आगे तेजी की उम्मीद में सोयाबीन रोकने लगे हैं। इस वजह से मंडियों में आवक घट रही है। फिलहाल कीमतों में विशेष लंबी तेजी की उम्मीद कम दिखाई दे रही है, क्योंकि चुनावों का दबाव भी बाजारों पर बना हुआ है। विदेशों से बड़ी मात्रा में हो रहे खाद्य तेलों के आयात से प्लांटों की मांग कमजोर है। यही वजह है कि सोयाबीन में लंबी तेजी नजर नहीं आ रही है। विदेशी बाजार भी ब्राजील में हुई बरसात से पानी पानी हुए हैं। बिना घरेलू मांग के कीमतों का बढ़ पाना मुश्किल है। आशंका थी कि ब्राजील में अगर बारिश न हुई तो सोयाबीन की कमजोर फसल उतर सकती है, परंतु अंतिम क्षण में हुई बारिश से अंतर्राष्ट्रीय बाजार कई सालों के निम्न स्तर पर आ गए हैं। जब तक आयात में crude व रिफाइंड पाम तेल का अंतर नहीं बढ़ता तब तक कीमतों में लंबी तेजी की उम्मीद कम नजर आ रही है। दूसरी ओर खाद्य तेलों के दाम नीचे आ जाने से कई प्लांट भी बंद होने के कगार पर पहुंच गए हैं। कई प्लांट ने क्रशिंग बंद कर पैकिंग की शुरू कर दी है। इसके चलते सोया तेल के दामों में पिछले दो तीन दिनों से सुधार का वातावरण बना हुआ है। व्यापारियों एवं बाजार विशेषज्ञों के अनुसार जनवरी माह के अंतिम सप्ताह एवं फरवरी माह के प्रथम सप्ताह में विदेश में सोयाबीन की उपज का सटीक अनुमान लग जाएगा। इसके बाद सोयाबीन के भाव में स्थिरता आएगी। व्यापारी बताते हैं कि सोयाबीन के भाव ज्यादा नहीं बढ़ पाएंगे। अनुमान यह जताया जा रहा है कि इस वर्ष सोयाबीन के भाव बढ़ने की अवस्था में भी पाँच हजार पाँच सौ रुपये प्रति क्विंटल से अधिक नहीं जा पाएंगे। फरवरी एवं मार्च माह के दौरान सोयाबीन के भाव पाँच हजार रुपये प्रति क्विंटल रहने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.